जय हिंद सभी को। तो आइए आज कुछ चलते फिरते हम कुछ बात क्लियर कर देते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कभी तक कुछ एग्जाम का तैयारी किए ही नहीं है और एग्जाम काफ़ी नज़दीक है, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें। और यूट्यूब पे तो आप जानते हैं कि पूरा चुतिया भरा हुआ है और साथ में आप लोग भी बन रहे हैं। तो ये वीडियो हम सिर्फ सुनने वाला बनाया है, मतलब ध्यान से सिर्फ सुनिएगा, वीडियो में कुछ दिखाए नहीं है। तो हम यही कहना चाहते हैं कि देखिए, एग्ज़ाम मान लीजिए आपका काफ़ी नज़दीक है, आप लोग तैयारी नहीं किए हैं, तो आपका पहला कदम क्या होना चाहिए एग्ज़ाम के अंतिम दिनों में? आप उतना दिन से कुछ नहीं पाए कर पाए तो अब क्या करें, ठीक है। काहे कि देखिए, कॉन्सेप्ट समझने वाला चीज़ तो दो ही है, एक मैथ और एक रीजनिंग। सबसे इजी तो रीजनिंग है, रीजनिंग में कुछ समझना नहीं है। अगर आप कॉन्सेप्ट नहीं भी समझे रहेंगे फिर भी आप रीजनिंग में पंद्रह नंबर कर लेंगे, कोई भी स्टूडेंट पंद्रह नंबर कर लेगा रीजनिंग में आराम से SSC GD 2021 में, ठीक है। बात है मैथमेटिक्स का, तो मैथमेटिक्स में कोई भी स्टूडेंट जो नहीं भी पढ़ा है मैथमेटिक्स अच्छा से, उसका कोर्स कंप्लीट नहीं भी किया है, वो छः से सात नंबर ले आएगा आराम से। बोलिए होगा कि नहीं? लेकिन टेंशन ये है कि छः सात नंबर से हो सकता नहीं है। अब उन स्टेट में जहाँ पे कट ऑफ आज तक साठ नंबर के ऊपर गया ही नहीं है, उनको कोई टेंशन नहीं है। वो अगर मैथमेटिक्स को पूरा छोड़ भी देंगे तो इधर मिला करके टोटल पचहत्तर नंबर होता है, उसमें भी अगर वो पैंसठ नंबर ले आएंगे तो क्वालिफाई हो जाएंगे। लेकिन जिन स्टेट का कटअप अस्सी प्लस रहता है हर हमेशा, जो जो टॉप स्टेट है, जैसे कि मान लीजिए बिहार, राजस्थान, यूपी, हरियाणा, एमपी, आपका उत्तराखंड, आपका दिल्ली, ये सब जो हुआ, ये सब हुआ टॉप स्टेट। ये सब के अंतर्गत अगर आप आते हैं तो आपको समझना होगा कि आपको मैक्सिमम स्कोर करना होगा। अब मैक्सिमम स्कोर तभी होगा जब आप, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, आप प्रत्येक सेक्शन में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अब मान लीजिए हिंदी या इंग्लिश जो रहता है पच्चीस नंबर का लैंग्वेज वाला, उसमें तो लगभग स्टूडेंट अच्छा कवर कर लेते हैं, हम देखते हैं बीस प्लस मार ही देते हैं। रीजनिंग में भी स्थिति देख रहे हैं कि बीस प्लस आ ही जाता है सबका। तो अब बचा आपका जीके जीएस वाला पोर्शन और आपका मैथ वाला। तो बहुत स्टूडेंट को मैथ थोड़ा सा भारी लगता है, इसलिए हम पहले मैथ को ही कुछ कुछ क्लियर करवा रहे हैं। हालांकि हम इसके बारे में कुछ नहीं बोलना चाहते हैं, हम सिर्फ ये बोलना चाहते हैं कि आप लोग करें क्या, आप लोग के पास इतना कम समय है, आप लोग करें क्या। सबसे पहले देखिए, अगर आपको लगता है कि आपका काम सत्तर नंबर के अंदर में हो जाएगा तो आप क्या करें, आप प्रैक्टिस सेट उठा लें। कोई भी प्रैक्टिस सेट आप उठा लें, चाहे प्रीवियस ईयर्स का रहे या संभावित रहे, जो भी आप जहाँ से पढ़ते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन, और प्रैक्टिस सेट बनाएं। आपका उसमें जितना भी नंबर आता है आप बनाते चलें और उसका एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। अगर एक घंटा हम एक प्रैक्टिस सेट बनाते हैं तो और एक घंटा समय दीजिए उसका एनालिसिस करने में कि दिक्कत कहाँ हो रहा है, आपको किस पार्ट में दिक्कत हो रहा है। अगर मैथमेटिक्स का कोई छोटा-छोटा चीज़ है जिसमें आप फंस रहे हैं तो उसको क्लियर कर लीजिए। अब ऐसा नहीं कहते हैं कि मैथमेटिक्स में बहुत बड़ा चीज़ में आप फंस रहे हैं, उसको क्लियर नहीं कर पा रहे हैं तो अब उसी में घुस के हैं, ऐसा नहीं है। एग्ज़ाम देने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात यही होता है कि आप कितने प्रश्न को छोड़ना जानते हैं, ठीक है। और ये उनको लाभ होगा जिनका कटअप कम जाता है उनके कैटेगरी से।
चाहे मेल हो फीमेल हो, E W S, S C, S T, O B C, general जो भी हैं, अगर उनको पता है कि पिछले बार हमारे एरिया से कितना कट ऑफ गया था, उस हिसाब से अगर वो तैयारी करेंगे दो चार नंबर एक्स्ट्रा मान करके, तो वो अगर प्रश्न छोड़ भी देंगे तो कोई टेंशन नहीं है। कैसे छोड़ेंगे? अब मान लीजिए उनको मैथमेटिक्स कुछ आता ही नहीं है या रीजनिंग कुछ आता ही नहीं है, मतलब एक चीज़ ही नहीं आएगा ना। मान लीजिए मैथमेटिक्स में वो दस नंबर बनाए, रीजनिंग में दस नंबर बनाए, दस दस बीस आ गया, और उधर आपका कितना आ गया, उधर पच्चीस पच्चीस नंबर का था, उसमें बीस बीस भी अगर करेंगे तो बीस बीस चालीस और बीस साठ आ ही जाता है, नॉर्मलाइजेशन में मिल के आपका सत्तर आ ही जाएगा। तो कभी समय मिलेगा तो हम बोर्ड पर अच्छा से बताएंगे, अभी तो हम झाड़ जंगल में घुस के वीडियो बना रहे हैं, आप बैकग्राउंड भी सुन रहे होंगे पक्षियों का। तो हम यही कहना चाहते हैं, देखिए यूट्यूब पर आपको चुतिया कैसे बनाया जाता है पहले ये समझ लीजिए। यूट्यूब पे अभी जो है अंतिम समय है, सबको एकदम ऐसा हड़कंप मचा देगा यूट्यूब पर कि कोर्स खरीद लो ऐसा वैसा, आप लोग खरीद तो लीजिएगा, वो सब करोड़पति तो बन रहा है, आपको पता ही है। तो कोर्स खरीदने के बाद आप फंस जाते हैं, उसके अनुसार से चलने लगते हैं और आप सेल्फ स्टडी नहीं कर पाते हैं। और उसको लगता है कि तुम्हारा नहीं हुआ तो क्या हुआ, और तो स्टूडेंट है, लेकिन उसको नहीं पता कि आप उसके पास क्या सोच कर गए थे और वो आपको कैसे छोड़ रहा है, ठीक है। इसलिए कोर्स वोर्स के चक्कर में ना पड़ें। सबसे सुंदर अभी उपाय यही है कि सबसे सुंदर आप एक प्रैक्टिस सेट उठाएं, प्रैक्टिस सेट में बनाना शुरू करें। प्रैक्टिस सेट से यही होगा बनाने से कि मान लीजिए आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, हम मान रहे हैं कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, प्रैक्टिस सेट बना रहे हैं, आपका हिंदी तो अच्छा हो रहा है, आपका जी के जी एस तो अच्छा हो रहा है, आपको रीजनिंग का सीरीज़ तो पता चल रहा है कि किस प्रकार से पैटर्न आ रहा है, ये तो पता चल रहा है, मैथमेटिक्स का भी पैटर्न पता चल रहा है। लेकिन मैथमेटिक्स में ऐसा कोई स्टूडेंट है जो कि पाँच छः नंबर तक नहीं बना पाएगा? सभी स्टूडेंट तो पाँच छः नंबर तक बना ही सकते हैं। और उसके बाद अगर प्रैक्टिस सेट बनाते बनाते आपको ऐसा लगता है कि हाँ थोड़ा सा अगर हम इस चीज़ को समझ लेंगे तो मैथमेटिक्स में और मेरा दो चार नंबर आ जाएगा, अगर आपको ऐसा लगता है तो उसका कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए ना। आप कितना देर प्रैक्टिस सेट बनाइएगा, तीन घंटा, हम्म, डेढ़ घंटा प्रैक्टिस करने मतलब बनाने में और डेढ़ घंटा उसका एनालिसिस करने में, उसके बाद तो आपके पास समय है ना, तो उसमें जो चीज़ आपका छूटा उसको क्लियर कर लीजिए मैथमेटिक्स में, ठीक है, या रीजनिंग में। रीजनिंग में कोई चीज़ आपको लगता है कि हाँ इस चीज़ को हम क्लियर नहीं कर पाए, तो एनालिसिस करने के बाद उसमें टिक लगा कर रखिए और उसी चैप्टर को पढ़िए। कहाँ से पढ़ना है आप, यूट्यूब पर आप कहीं भी सर्च कीजिएगा ना, आप किसी भी टॉपिक को लिख करके, मेरे पास नहीं है, हम देखिए कोई मास्टर नहीं है, कहीं भी यूट्यूब पर अच्छे अच्छे टीचर हैं जो कि डकैत नहीं है। आप सर्च कीजिएगा लिख करके, रीजनिंग का कोई भी चैप्टर आपको नहीं समझ में आता या मैथमेटिक्स का कोई भी चैप्टर आपको समझ में नहीं आता है, तो बस चैप्टर आ जाएगा। आप ध्यान से उसको देखिए, समझिए। अब सबका लेवल बना हुआ है, मैथमेटिक्स में भी तीन चार लेवल, पाँच लेवल, छः लेवल तक गया है सी जी एल के लिए, C H C H S L के लिए, सी पी ओ के लिए। लेकिन आपको उतना लेवल में घुसना नहीं है क्योंकि ये जी डी का एग्जाम है और बहुत ईजी ईजी प्रश्न आता है, समझे कि नहीं। लेकिन मास्टर साहब सबको डरवा करके रख दिया है कि कोर्स नहीं खरीद खरीदोगे तो पास नहीं होगे।
तो ये सब भ्रम जो है अपना माइंड से निकालिए और सिर्फ यही समझिए कि अगर आप नहीं कर पाएंगे तो कोई नहीं कर पाएगा। ये समझिए कि इस जीडी का जो वैकेंसी निकला है पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर, इसमें आप एक हैं, घुसे हुए हैं, फाइनल सिलेक्शन में आप हैं। अब आपको वहाँ से बाहर नहीं आना है और सब लोग दौड़ रहा है, रास्ते में सब लोग दौड़ रहा है और आपको भी एक सीट लेना है। अब आप सोचिए क्या करेंगे आप। आप अगर रुक जाएंगे तो आप पीछे हो जाएंगे, क्योंकि पच्चीस हज़ार आपके आगे निकल जाएंगे स्टूडेंट, उसके बाद आप कुछ नहीं उखाड़ पाएंगे। और अगर आपको लगता है कि हाँ हम भी एक सीट लेंगे तो सबके साथ में रहना होगा और सबके साथ क्या आगे निकलने का प्रयास करना होगा। ठीक है, आगे कैसे निकलें? आगे निकलने का सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आप प्रैक्टिस सेट उठाएं। अगर प्रैक्टिस सेट में आपका कम नंबर भी आ रहा है फिर भी हमको पता है उससे आपको नॉलेज गेन होते रहेगा कि रीजनिंग का मतलब क्या पैटर्न आ रहा है, हिंदी में कैसे कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। दस तो हिंदी का सेट मार लीजिएगा ना, आपका हिंदी में एक नंबर भी नहीं छूटेगा। रीजनिंग का दस तो सेट मार लीजिएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट का जहाँ बात है, जहाँ त्रुटि है उसको आप क्लियर कीजिएगा बाद में, लेकिन ये बात अभी हम सबको अच्छा बता दिए और ये अंतिम दिन में करने का है। अभी जो स्टूडेंट कुछ नहीं भी पढ़ा है वो भी अगर करेगा ना तो उसका मतलब सोचिए कि हो जाएगा काम। और यही सब स्टूडेंट नहीं करता है, अभी तक वो सब कुछ कोर्स कंप्लीट करने में लगा हुआ है, सिलेबस पढ़ रहा है धीरे धीरे। वैसे अब नहीं करना है, अब सिलेबस भी पढ़िए, प्रैक्टिस सेट भी लगाइए। हम यही कहना चाहते हैं। देखते हैं फिर समय मिलेगा तो कुछ विशेष बात करेंगे और थोड़ा सा यूट्यूब पर डकैतों से बच के रहें, क्योंकि उसका तो सब कुछ उसको फ़ायदा हो रहा है लेकिन आपको कुछ नहीं हो रहा है। ठीक है, बाद में।